और लेट चेक इट आउट गाईज तो अगधा आपको इस्टून टेक में दोस्तों जम कंपेर करेंगे कुछी टाइम पहले इंडिया में लॉंच हूँ दो के लिए रिस्पेक्स वाले मिड रेंज 5G स्मार्टफोन को जिनका नाम है वीव वाई 58 और रियल्मी P1 प्रो और ज चलिए सबसे पहले बात करते हैं इन दोनों मुबाईलों के डिस्पले के बारे में जिसमें वीव वाई 58 में आपको 6.72 इंचेस के IPS LCD डिस्पले देखने को मिलेगी वही रियल्मी P1 प्रो में आपको 6.7 इंचेस के AMOLED डिस्पले देखने को मिलेगी वीवो में स्क्रिंड 293 फिपियाई होगी वही रियल्मी में आपको 394 PPS Snreaming Nensity देखने को मिलेगी अगर बाद करें इस्क्रिंड पोटेक्शन के तो दोनों मुबाईल में आपको स्क्रिंड पोटेक्शना को नहीं मिलेगी और बात करें दोनों मुबईल के वेट की तो वीवो का वेट आपको 190be देखने को मिलेगा और अगर बात करें ऑपरेटिंग सिस्थम की तो विउओ में आपको इनड़र् het 14 ऑपरेटिंग सिस्थम देखने को मिलेगा जो के फ questa 14 पर बेस्थ होगा वह करें पर्फolphान्स आपको रियलमी के इल्मी के काफी बेटर देखने को मिलेगा, वह Realme में आपको Adino 710 GPU देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर Gaming Graphics भी आपको Realme के काफी अच्छे देखने को मिलेगे, अगर बात करें Card Slot की तो Vivo में आपको Micro HD Card Slot देखने को मिलेगा, वह Realme में तो दोने मुबाल आपको 6GB में ही देखने को मिलेगा, अगर बात करें Storage Type की तो Vivo में आपको UFS 2.2 Storage Type देखने को मिलेगा, वह Realme में आपको UFS 3.1 Storage Type देखने को मिलेगा, और अगर बात करें दोने मुबाल ओके 樂 Kalis 4GB में 50 and 2 Megapixel का Dual Camera Setup होगा, वह Realme में आपको 50 और 8MP का Dual Camera Setup देखने को मिलेगा अगर बात करें Selfie Camera की तो Vivo में आपको 8MP का Friend Camera देखने को मिलेगा वहीं Realme में आपको 16MP का Friend Camera देखने को मिलेगा यहाँ पे Camera Segment आपको Realme का काफी अच्छा देखने को मिलेगा अगर बात करें sound quality की तो दोने mobile में आपको stereo speakers देखने को मिलेंगे अगर बात करें 3.5 mm jack की तो vivo में आपको 3.5 mm jack का feature देखने को मिलेगा वहें realme में आपको 3.5 mm jack का feature देखने को नहीं मिलेगा अगर बात करें fingerprint sensor की तो vivo में आपको fingerprint sensor side mounted देखने को मिलेगा वह रियल में में आपको fingerprint sensor under display देखने को मिलेगा और दोने mobile में आपको 2.0 TAPC USB port भी देखने को मिल जाएगा और एगर बात करें infrared port और NFC के तो दोने mobile में आपको infrared port और NFC के feature देखने को नहीं मिलेंगे अगर बात करें battery segment के तो Vivo में आपको 6000 mAh के LiP battery देखने को मिलेगी वह रियल में आपको 5000 mAh के LiN battery देखने को मिलेगी charging के बात करें तो Vivo में आपको 44 Watt के fast charging देखने को मिलेगी वह रियल में आपको 45 Watt के fast charging देखने को मिलेगी और एकर बात करें दोनों मोबालों के कलर्स की तो Vivo में ब्लू और ग्रीन कलर्स आपको देखने को मिलेंगे वहीं Realme में आपको रेड और ब्लू कलर्स देखने को मिलेंगे इंडिया में VivoY 58 का प्राइस 19,499 होगा वहीं Realme P1 Pro का प्राइस 17,999 होगा तो दोस्ते ही था इन दोनों मुबालों का complete comparison overall दिखाया है तो दोस्तों दोने मुबाल में एकदम killer features आपको देखने को मिलेंगे लेकिन Realme P1 Pro आपको सबी सेग्मेंट में better देखने को मिलेगा Vivo Y58 से तो इस comparison का winner होगा Realme P1 Pro अगर आपको वीडियो अच्छा लगो तो वीडियो को like share जरूर करना और चैनल को subscribe करके bell notification को भी on कर लेना और comment करके बताने के आपको वीडियो कैसा लगा तब तक के लिए इतना ही मिलता के लिए वीडियो में